ब्रेक के बाद स्वागत है आपका और अब बात करेंगे हनुमानगढ़ की, जहां पर हमारे संवाददाता ने लोगों से बातचीत की। देखिए रिपोर्ट।
dengue को लेकर लगातार जो है कवरेज इंडिया न्यूज़ की जारी है। इंडिया न्यूज़ की Boliyo Rajasthan की टीम आज यहाँ पहुंची है। तमाम लोग हमारे साथ मौजूद है। वो जो है सीधे तौर पर असर कर रहा है। dengue का सेकंड वेरिएंट आ चुका है और सेकंड वेरिएंट के बाद से सीधे तौर पर लोगों में एक डर बना हुआ है। और क्या व्यवस्थाएं हैं, शहर के लोग क्या कुछ कहते हैं, उनके क्षेत्र में क्या फोगिंग वगैरह की व्यवस्थाएं हो रही है। सबसे पहले मैं जानना चाहूँगा आपसे, आप शहर के वासी हैं, dengue जो है जिस प्रकार से बढ़ रहा है, अगर बात करें पिछले टाइम की तो दो सौ बीस इक्कीस से ज़्यादा मरीज आए हुए हैं, तो क्या व्यवस्थाएं आपके कस्बे में, मोहल्ले में किस प्रकार की व्यवस्थाएं हैं?
बहुत बुरा हाल है। असल में dengue ढोल में पोल, सरकार की पोल खुली है इसमें, क्योंकि सरकार ने और यहाँ के सी एम एच ओ ने, चाहे कोई भी हो, उन्होंने पता नहीं किस तरीके से dengue जब शहर में आया, सारे राजस्थान में फैला, तो इन्होंने कोई व्यवस्थित नहीं की और लोग इतने परेशान है कि dengue की जो साढ़े पाँच सौ और बारह सौ के बीच में प्राइवेट हॉस्पिटल जाओ उसकी जांच है, और जाते ही आजकल किसी को खांसी भी आ गई तो प्राइवेट की तो एक दुकानदारी है यहाँ पे प्राइवेट डॉक्टरों की, वो जाते कहते जी ये ये जांच कराओ, वो तीन हज़ार रुपये लेकर लुट जाते हैं उसमें। और सरकार के जितने सरकारी हॉस्पिटल हैं भरे पड़े हैं, कोई व्यवस्था नहीं है, रहने की व्यवस्था नहीं है, सफाई व्यवस्था नहीं है, कोई फोगिंग नहीं करते, कोई शहर के अंदर कहीं भी जाके, नगर पालिका भी इसमें गंभीर नहीं है, ना ही प्रशासन गंभीर है, ना जिला कलेक्टर गंभीर है, कोई गंभीर नहीं इस मामले में। बड़े चिंतित हैं कि dengue ऐसी आगे मार, अब लोग कोरोना से डरना बंद हो गए, क्योंकि कोरोना से लोगों को ये हो गया यार कोरोना में मरते कम थे, लेकिन अब dengue से हमारे क्षेत्र में आंकड़े छुपाए जा रहे हैं। हमारे हनुमानगढ़ क्षेत्र में भी बहुत लोग मर रहे हैं, लेकिन उसके आंकड़े छुपाए जा रहे हैं।
dengue को लेकर जिस प्रकार से इन्होंने कहा भी आंकड़े भी छुपाए जा रहे हैं, dengue के मरीज भी लगातार बढ़ रहे हैं, आपके क्षेत्र में किस प्रकार की व्यवस्थाएं प्रशासन ने, चिकित्सा महकमे ने कर रखी है? क्या फोगिंग वगैरह की व्यवस्थाएं ठीक है या dengue के बुखार के मरीज भी काफ़ी बढ़ रहे हैं, तो आपके क्षेत्र में क्या कुछ व्यवस्थाएं हैं?
dengue को रोकने के लिए फोगिंग की जहाँ तक बात है, फोगिंग सिर्फ नगर पालिका वो अखबार में फ़ोटो दिखाने के लिए एक आधी गली के अंदर जाते हैं, वहाँ फ़ोटो खिंचवाते हैं, माइक से वो अनाउंसमेंट करते हैं और वहाँ से निकल जाते हैं। ये नगर पालिका की जिम्मेवारी थी कि नालियाँ साफ रहें, फोगिंग हो, मच्छर कम हो, उसके लिए कोई प्रयास नगर पालिका की तरफ से नहीं है। सिर्फ अखबार में विज्ञप्ति आती है, हैं वो एड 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 से संबंधित वो आती है, उनका ऐड दिया होता है बड़ा अखबार में और वो उनकी छापते हैं। कोई व्यवस्था नहीं है। नगर पालिका अपने का, अपने कर्तव्यों से विमुख है, उन्होंने कुछ नहीं किया। प्रशासन की जहाँ तक बात है, प्रशासन सिर्फ मीटिंगें करता है, मीटिंगें करने के बाद उसकी विज्ञप्ति अखबार में जाती है पीआरओ के थ्रू, और ये प्रयास हैं। और इन प्रयासों से हनुमानगढ़ की जनता बहुत त्रस्त है। हर तीसरे चौथे पाँचवें घर के अंदर dengue का मरीज है और पाँच सात दस दिन बाद उसकी खबर आती है। कोरोना से ज़्यादा खतरनाक dengue है, जिसके लिए प्रशासन ने कुछ नहीं किया, न इन्होंने प्रचार किया, न कोई जागरूकता, कुछ भी न के बराबर व्यवस्था है इनकी।
dengue को लेकर लगातार मौतों का आंकड़ा भी इन्होंने बताया जिस प्रकार से बढ़ रहा है, तो आपको क्या लगता है dengue की कितनी व्यवस्थाएं जो है प्रशासन ने अपने स्तर पर कर रखी है या कितने संतुष्ट हैं आप?
नहीं, यहाँ कोई व्यवस्था नहीं है। व्यवस्था नाम की कोई चीज़ देखें तो कुछ है नहीं, कोई तैयारियाँ नहीं है। नालियों में जहाँ पानी रुका है, लार्वा पैदा होता है, वहाँ कोई केमिकल इस तरह का डाला जाए, वो आज तक कोई प्रयास नहीं किए, न कोई किया है। फॉगिंग नहीं हो रही, सफाई के अंदर है कोई कोई है नहीं व्यवस्था। हॉस्पिटल है तो वहाँ भी कोई प्रॉपर कोई इलाज नहीं हो रहे ढंग से, प्राइवेटों में जाना पड़ रहा है, सरकारी हॉस्पिटल में न जांच हो रही है, गरीब आदमी तड़प रहे हैं, मौतें हो रही है, घर घर में पेशेंट है, बहुत बुरा हाल है।
जिस प्रकार से इन्होंने कहा भी आ, सरकारी हॉस्पिटल दम तोड़ रहे हैं, लोग प्राइवेट हॉस्पिटलों की तरफ रुख कर रहे हैं, आप इन बातों पे कितना मानते हैं इस बात?
dengue का इलाज जो है प्लेटलेट चढ़ाना है। सरकारी स्तर पर हनुमानगढ़ में कम से कम ऐसी कोई व्यवस्था नहीं है प्लेटलेट की। लोग जो पेशेंट जो है मरीज प्राइवेट दानदाताओं के भरोसे हैं। पब्लिक से डिमांड होती है, लोग भागते हैं, मदद करने वाले कर रहे हैं, प्रशासन कुछ नहीं कर रहा। प्रशासन के पास जो ब्लड बैंक है उनमें प्लेटलेट निकालने वाली कोई मशीनें नहीं है। जो है वो इतना काम नहीं कर रही कि सभी मरीजों को उपलब्ध कराई जा सके। लोग गंगानगर भागते हैं, प्राइवेट हॉस्पिटल तरफ भागते हैं, वहाँ दुनिया भर का पैसा मांगते हैं वो लोग। एक आम आदमी, गरीब आदमी तो शायद मेरे समझ dengue का इलाज कराना ही मुश्किल हो गया उसके लिए। सरकार कोई मदद नहीं कर रही है। गलियों में जहाँ गंदा पानी रुक रहा है वहाँ बरसों से रुका है, कोई सफाई नहीं है। नालियाँ बन रही है, नगर पालिका बना रही है, तो वो ऐसा धीमा काम चल रहा है कि पानी उनका खड़ा है सड़कों पर, उसमें लार्वा पैदा हो रहा है, dengue बढ़ रहा है।
जिस प्रकार से सभी ने बताया भी लार्वा लगातार पैदा हो रहा है, dengue के मरीज भी बढ़ रहे हैं। आप जिस प्रकार से देख रहे हैं शहर में काफ़ी खबरें भी आती है अभी dengue से मौत के आंकड़े भी छुपाने की बातें सामने आती है, तो आप इसको लेकर क्या कुछ कहेंगे?
असल में क्या है कि प्रशासन का ध्यान उस तरफ नहीं जा रहा है जहां dengue उभर कर आ रहा है। अगर अपने हनुमानगढ़ की बात करेंगे तो वार्ड नंबर तीन चार ये खुंजा जो एरिया है वहाँ हर घर में एक dengue का मरीज है। अब प्रशासन उस तरफ फोकस नहीं करेगा कि वहाँ ये मरीज क्यों बढ़ रहे हैं, वहाँ को पानी खड़ा है, नालियों में क्या तेल डाला गया है या कोई फॉगिंग की गई है, कुछ नहीं है। और ये वो बढ़ता बढ़ता हुआ पूरे शहर में हो रहा है और मेरे ख्याल में से कोई घर नहीं बचा हुआ होगा। अभी थोड़े दिनों में ये हालात हो जाएंगे। और जो साथी, कुछ साथी कह रहे थे कि खून अभी अपने मोबाइलों पर रोजाना दस फोन ऐसे आते हैं कि हमें खून की ज़रूरत है। अगर हॉस्पिटल में डॉक्टर तो सिर्फ इलाज कर सकता है, उसके पास संसाधन ही नहीं है, वो तो दवाई लिख सकता है और कुछ नहीं कर सकता है। और यहाँ जो जहाँ से ये dengue की जड़ बड़ी मनती जा रही है, अगर हनुमानगढ़ ज़िले की बात करें तो नौहर है और यहाँ हनुमानगढ़ का खुंजा है, इसकी तरफ ध्यान नहीं दे रहे हैं और नहीं ध्यान देंगे तो ये कंट्रोल नहीं होगा।
ये थे हमारे साथ, इन्होंने सभी ने साफ तौर पर कहा कि हनुमानगढ़ में सफाई व्यवस्था जो है वो चरमराई हुई है और नालियों में जो है गंदा पानी पसरा हुआ है, जिसकी वजह से लार्वा पैदा हो रहे हैं और उसी की वजह से dengue बढ़ रहे हैं। अब dengue को किस तरीके से प्रशासन और सरकार और हनुमानगढ़ किस प्रकार से रोक पाएगा, ये आने वाला समय बता पाएगा। हनुमानगढ़ से मेरे सहयोगी राकेश छिम्पा के साथ इंडिया न्यूज़ के लिए कुलदीप शर्मा।
इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। देखते रहिए India News Rajasthan.